Sanatana-Dharma को सिर्फ रोकना ही नहीं है, sanatana-Dharma को पूरी तरीके से ख़त्म कर देना है, ऐसा कहना है तमिलनाडु के मिनिस्टर udhayanidhi stalin का। उनका कहना है कि जैसे मलेरिया है, कोरोना है, हम उसको रोकते नहीं हैं, हम उसको जड़ से मिटा देते हैं, पूरी तरीके से ख़त्म कर देते हैं। sanatana-Dharma को भी हमको इसी तरीके से ख़त्म कर देना है। इनकी बात सुनकर मुझे वो राजकुमार का एक डायलॉग याद आ गया।
हमको मिटा सके ये जमाने में दम नहीं, हमसे जमाना खुद है, जमाने से हम नहीं।
अब sanatana-Dharma तो बेचारे क्या ही मिटाएंगे, इनके जैसे लाखों आए लाखों चले गए। जिन्होंने sanatana-Dharma को मिटाने की कोशिश की, इतिहास गवाह कि वो समय के साथ खुद मिटते चले गए। लेकिन बात यह है कि ऐसा चाहते क्यों हैं, क्यों चाहते हैं कि sanatana-Dharma मिट जाए? इनका कहना है कि sanatana-Dharma की वजह से समाज में भेदभाव होता है, अनटचेबिलिटी है, अछूतपन है, जातिवाद है, ये सारी समस्याएं जो हैं वो sanatana-Dharma की वजह से हैं। अब ये बात सच है कि हाँ, ये प्रॉब्लम्स हमारे जो हिंदू समाज में है वो काफ़ी लंबे समय से रही है, हालांकि समय के साथ साथ ये धीरे धीरे ख़त्म हो रही है। अनटचेबिलिटी तो ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई है, जातिवाद भी काफ़ी हद तक है, लेकिन पहले के मुकाबले देखें तो बहुत तेज़ी से उसमें गिरावट आ रही है, धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है। ये मिनिस्टर ख़त्म होने दे तो एक्चुअली में बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा। तो प्रश्न ये उठता है कि सारी प्रॉब्लम जो है क्या ये sanatana-Dharma से आ रही हैं? क्या हमारे जो धर्मशास्त्र हैं, क्या हमारी Bhagavad-Gita है, रामायण है, महाभारत है, भागवतम है, पुराण है, वेदास हैं, क्या उसमें से ये जातिवाद आ रहा है? और नहीं तो फिर ये समाज में धीरे धीरे कैसे ऐड हो गया, ये कुरीतियां कहाँ से आ गई? और जैसा कि ये लोग बोल रहे हैं, अगर sanatana-Dharma को वैसे तो संभव नहीं है, लेकिन चलो एक बार को मान भी लिया जाए कि sanatana-Dharma को हटा दो, तो क्या ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी sanatana-Dharma को हटाने से? और आखिरी बात यह है कि ऐसे लोग जो जानबूझकर इन मुद्दों को ख़त्म नहीं होने दे रहे हैं, लोगों के बीच में भेदभाव ख़त्म होता जा रहा है, बहुत तेज़ी से गिर रहा है, लेकिन जो ये मंत्री लोग हैं, संतरी लोग हैं, ये अपने वोट बैंक के चक्कर में आज भी इन मुद्दों को जो है जीवित रखते हैं, बार बार लोगों के दिमाग में जो है इसके ऊपर डालते हैं, क्योंकि इनकी वोट बैंक पॉलिटिक्स जो है वो इसी से चलती है। तो इससे लोगों का क्या करा जाए, क्या सोल्यूशन है, हम एक आम आदमी इस बारे में क्या कर सकता है? इन सारे सवालों को लेकर मैं फिर से एक बार अपने सबके प्रिय Chaitanya Charan प्रभु जी के पास गया हूँ। जो नहीं जानते हैं बाई चांस, Chaitanya Charan प्रभु जी जो हैं बहुत वरिष्ठ भक्त हैं, Bhagavad-Gita के ऊपर हजारों आर्टिकल लिखे हैं, कई किताबें वो लिख चुके हैं, और शास्त्रों को ठीक से कैसे समझा जाए उनकी बहुत गहरी इसमें अंडरस्टैंडिंग है, और समाज को जो भी हमारे सोशल इश्यूज होते हैं उनको शास्त्रों की नज़र से कैसे देखा जाए, इसमें उनका जनरली बहुत अच्छा पर्सपेक्टिव रहता है। तो ये सारे प्रश्न कि हमारे शास्त्र जो हैं वो जातिवाद के विषय में क्या बोलते हैं, और जो जातिवाद हमने देखा है वो क्या, इसमें अंतर क्या है, और sanatana-Dharma का इसमें क्या योगदान हो सकता है, इन मुद्दों को हम कैसे देख सकते हैं और कैसे सही कर सकते हैं, इन सारे क्वेश्चन को लेकर मैं Chaitanya Charan प्रभु जी के पास गया हूं। अगर आप इन मुद्दों को ठीक से गहराई से बहुत अच्छे से समझना चाहते हैं तो ये पॉडकास्ट आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं।
हरे कृष्णा Chaitanya Charan प्रभु जी, आपको देख के बहुत खुशी हो रही है, बहुत आनंद आता है आपको हमेशा से देख के। और आप, मैं आशा करता हूँ आप स्वस्थ होंगे प्रभु, खुश होंगे और अपनी सेवा में लगे हुए होंगे हमेशा की तरह।
Hare Krishna Ishwar Gaurang Prabhu, nice to see you also, happy to see always. कैसे आपका YouTube में जो भागवत, भागवतम का संदेश है, Bhagavad-Gita का संदेश है, आप बहुत अच्छे से प्रचार कर रहे हैं। जैसे मैं बताया था आपको कि मैं सिंगापुर में था और वहाँ पे कई लोग मुझे मिलने आए और बोले कि मैंने आपके बारे में सुना था ईश्वर गौरांग प्रभु के चैनल पे, Yoga of Love पे, और उन्हें आपके बारे में बताया।
अच्छा,
तो इट्स वंडरफुल, आपका रीच इतना फैल रहा है, so happy to see that.
Thank you प्रभु, आपकी ब्लेसिंग्स हैं और जो आपसे सीखता हूँ वही शेयर करता हूँ। थैंक यू सो मच प्रभु। प्रभु आज हम बात करना चाहते हैं, जैसे मैंने आपसे फ़ोन पे बात की, जो तमिलनाडु के मिनिस्टर हैं उनके लड़के ने स्टेटमेंट दी है कि sanatana dharma जो है वो एक मलेरिया की तरह है, कोविड की तरह है, तो इसको खाली अपोज ही नहीं करना है, इसको पूरी तरीके से मिटा देना है, खत्म कर देना है, इरेडिकेट कर देना है। अच्छा, क्यों करना है ऐसा, क्या प्रॉब्लम है? तो उन्होंने बोला है कि समाज में इनइक्वालिटी, भेदभाव की जो, भेदभाव का जो भाव है वो उत्पन्न होता है sanatana dharma की वजह से। तो मेरा पहला प्रश्न प्रभु बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है और बहुत सिंपल सा है कि हम देखते हैं कि हमारे शास्त्रों में कास्ट सिस्टम का कोई जिक्र ही नहीं है, वर्ण व्यवस्था का है। Bhagavad-Gita का जो हमारा फेवरेट वर्स है 4.13, जिसमें कृष्ण क्लियरली बोल रहे हैं चतुर्वर्ण सिस्टम, गुण कर्म विभागशः, गुण और कर्म से विभाजन है। 18 अध्याय में फिर से भगवान बता रहे हैं क्या क्या गुण होने चाहिए। तो इतना क्लियरली है, कोई बहुत मुश्किल नहीं है इसको समझना। और सारे धर्मगुरु बार बार एक ही बात बोलते हैं, सभी लोग एक ही बात बोलते हैं कि कहीं पे भी भेदभाव नहीं है, कास्ट सिस्टम नहीं है, हमारे यहाँ पे वर्ण व्यवस्था है, पूरा sanatana dharma वर्ण व्यवस्था के ऊपर है। उसके बावजूद केवल मिनिस्टर्स हैं जो कास्ट सिस्टम की बार बार बात करते हैं, धर्मगुरु नहीं करते हैं। तो ऐसा क्यों है? इनको बात समझ में आ नहीं रही है, ये समझना चाहते नहीं है, या इनका अपना स्वार्थ के चक्कर में इतने ज्यादा फंसे हुए हैं कि वो इस बात पे विचार ही नहीं कर रहे कि वो समाज में कितना बड़ा एक दुष्परिणाम इसका हो सकता है, उनकी इस तरह की सोच का, इस तरह की बातों का।
हम्म।
आपको क्या लगता है प्रभु जी, वो क्यों इस तरह का विचार रखते हैं?
यस प्रभु, आपने बताया उसके पहले से मैं इसके बारे में विचार कर रहा हूँ। तो मैं तीन चीजें देखने I will try to discuss today, explain, expel और एक्सपोज।
हम्म,
तीन चीजें हम देखेंगे कि क्या है अभी।
अच्छा, ओके,
एक्सप्लेन मतलब क्या है कि जब sanatana dharma इस शब्द का इस्तेमाल हो रहा है, कई बार एक भाषा में ये सम-, समस्या आती है कि वो हम एक शब्द का उल्लेख कर रहे हैं तो किस चीज को उल्लेख कर रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो अभी sanatana dharma जो है उसका एक उल्लेख हो सकता है अनटचेबिलिटी के साथ, अछूतता, हम्म, और फिर उसके परे एक उल्लेख हो सकता है कास्ट सिस्टम, जाति पद्धति, हम्म, उसके परे एक उल्लेख हो सकता है कि जो हिंदू धर्म है, हिंदुइज्म, हम्म, और उसके परे जो है, उसके परे जो है उसका उल्लेख हो सकता है कि जो आत्मज्ञान है, स्पिरिचुअल नॉलेज जो है उसका। तो अभी sanatana dharma का जब उल्लेख हो रहा है तो किस चीज से उल्लेख किया जा रहा है? तो अभी जब हम साधारणतया कृष्ण भावना में से प्रभुपाद जी ने बताया है कि sanatana dharma मतलब क्या है, कि वो, वो एक आध्यात्मिक ज्ञान है जो भगवान Bhagavad-Gita में बताते हैं, ममैवांशो जीव लोके जीव भूतः सनातनः, कि ये प्रभुपाद जी की शिक्षा है, ये Bhagavad-Gita की शिक्षा है कि हम आध्यात्मिक ज्ञान जो है सर्व जगह सब लोगों के लिए है, तो ये उल्लेख किया जा रहा है। पर कुछ लोग sanatana dharma का उल्लेख करते हैं तो वो कहते हैं कि ये अनटचेबिलिटी है, अछूतता का भाव है, यह sanatana dharma है। और वो कहते हैं कि इसका जो है हमको पूरा जैसे इसको विनाश कर देना चाहिए, इसको बिल्कुल रखना ही नहीं चाहिए। हम्म? तो अभी यह सवाल होता है कि जब कोई sanatana dharma के बारे में बात कर रहा है तो who is speaking the right thing? तो दो चीजें हैं इसमें, हम्म? Who has the right to speak and who is speaking right? किसके पास अधिकार है ये बोलने के लिए, और को जो बोल रहा, बहुत कुछ लोग बोल सकते हैं मेरे पास अधिकार है, तुम कौन कहते कहने वाले कि मुझे अधिकार नहीं है, ठीक है।
हम्म, हम्म,
तो हु इज स्पीकिंग राइट, अलग लोग बोल सकते हैं, तो कौन सही बोल रहा है?
हम्म,
तो अभी कोई कहेगा कि मैंने भेदभाव का अनुभव किया है, मैं अछूतता के कारण जो मुझे बहुत पीड़ा हुई है, तो इसीलिए मुझे अधिकार है इसके बारे में बोलने के। तो अभी जो अच-, जो, जो दलित समाज जो है, जो, जो अछूत जैसे प्रभावित हुए, तो मान लीजिए इनमें से एक प्रमा-, परम, प्रधान जो है वो अंबेडकर जी हैं, बाबा साहब अंबेडकर का मा-, महाराष्ट्र से ही हूँ, महाराष्ट्र में उनका बहुत प्रभाव है, तो उन्होंने इसके बारे में कहा है। तो जिसका ऐसा हम कह सकते हैं एनीवन अफेक्टेड, कोई भी इससे प्रभावित हुआ है उनको इसके बारे में कहने का अधिकार है। हम ये नहीं कह सकते कि तुम्हें इसके बारे में बोलना ही नहीं चाहिए, हम्म? पर ठीक है, अगर आप बोल रहे हैं तो हु इज स्पीकिंग राइट, आपके अनुभव के अनुसार आप बोल रहे हैं, पर कोई भी ये तो नहीं कह सकता है कि मेरा अनुभव जो है वही परम सत्य है, वही सर्व, सम-, संपूर्ण सत्य है। तो मान लीजिए अगर हम किसी और धर्म का उदाहरण लेते हैं, तो अभी हम इस्लाम के बारे में बात करते हैं, तो इस्लाम भी बहुत बड़ी चीज है, उसमें अलग-अलग प्रकार के लोग हैं, उसमें से एक छोटा सा जो भाग है वो है एक्सट्रीमिज्म।
हम्म,
वो क्या है, उसमें आतंकवाद आता है, उसमें जिहाद आता है। तो अभी अगर किसी को उसका अनुभव हुआ है तो वो शायद इस्लाम के बारे में बुरा कहेंगे, पर क्या इस्लाम वही है? भी आजकल के समाज में, आजकल के जगत में एवरी फोर्थ पर्सन जो मुस्लिम है, तो क्या सारे मुस्लिम आतंकवादी होते हैं? अगर ऐसे होते तो सारा विश्व बहुत और खतरे में होता। अब हम क्रिश्चियनिटी के बारे में बात कर सकते हैं, किसी भी चीज के बारे में बात कर सकते हैं। अभी क्रिश्चियन जो थे, क्रिश्चियनिटी में कई लोग ऐसे थे काफी समय तक जो गुलामी, स्लेवरी को जस्टिफाई करते थे।
हम्म।
तो अभी कोई कहेगा क्या कि क्रिश्चियनिटी में स्लेवरी थी इसीलिए हम क्रिश्चियनिटी को ही पूरा हमको उसका विनाश कर देना चाहिए, उसको इरेडिकेट कर देना चाहिए।
हम्म।
तो अगर कोई ऐसे कहेगा, इस्लाम के बारे में कोई कहेगा कि हमें पूरे इस्लाम को इरेडिकेट कर देना चाहिए, तो उसका जो प्रतिकार होगा बड़ा भीषण होगा वो। कि तो इसीलिए अभी क्या है कि जब ऐसे कोई कह रहा है तो वो उस, उस धर्म के बहुत ही छोटे से चीज को ले रहा है और उसके आधार पे कुछ कह रहा है। और फिर हम कह सकते हैं कि ठीक है, क्रिश्चियनिटी में कुछ श्लोक आते हैं बाइबल में, जैसे स्लेव्स को अपने मास्टर्स को ओबे करना चाहिए, गुलामों को अपने मालिकों को ओबे करना चाहिए। फिर इस्लाम में कुछ ऐसे विधान आते हैं कि जो भी काफिर है उनको मार देना चाहिए, जहां भी आपको काफिर मिलते हैं उनको मार देना चाहिए। पर जो लोग ऐसे कोट कर रहे हैं, क्या वो सही में जो क्रिश्चियनिटी का एसेंस है या इस्लाम का एसेंस है उसके बारे में बता रहे हैं, कुछ के फ्रिंज चीज बता रहे हैं? ये समझने के लिए हमें वो पूरी जो सिस्टम है उसको देखना चाहिए, केवल उसके एक चीज को देखना उचित नहीं है। तो अभी अगर हम, हम जो sanatana dharma देखते हैं उसमें अनटचेबिलिटी जो आती है, तो अनटचेबिलिटी ये जरूर एक हिस्टोरिकल रियलिटी है, ये हिस्टोरिकल ऐतिहासिक दृष्टि से सत्य है।
हम्म।
और ये this is definitely a regrettable, ये बहुत ही दुर्भाग्य का, न केवल रिग्रेटेबल उसको हम रिप्रेहेंसिबल, ये बहुत ही बुरा सत्य है, हम्म, भारतीय समाज का।
हम्म।
पर ये आया कहाँ से है, इसका सोर्स क्या है? अगर हम देखते हैं तो अनटचेबिलिटी खास करके तो यही ये भा-, हिंदू धर्म के बारे में सबसे घृणास्पद जो चीज है ये बताई जाती है। हम जाति पद्धति के बारे में धीरे धीरे आएंगे आगे बढ़ के, पर ये जो है इसका सोर्स है, इसको गीता में कहीं नहीं बताया गया है, भागवतम में कहीं नहीं बताया गया है, हम्म, इसको रामायण महाभारत में कहीं नहीं बताया गया है।
तो इसको अगर वेदों में जाते हैं तो ऋग्वेद में या किसी भी वेद में इसका, उपनिषदों में इसका उल्लेख नहीं है, इसका वेदों में उल्लेख नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो कहीं भी हमारे जो शास्त्र है उनके प्रधान कोई भी शास्त्रों में इसका उल्लेख नहीं है, अभी कुछ लोग कहते हैं कि ये धर्मशास्त्र में आता है, हम्म, पर धर्मशास्त्र में भी जो भी आता है वो स्प-, बिल्कुल स्पष्ट नहीं है।
कोई रेफरेंस नहीं है। हम्म। हम्म।
हम्म, कि अभी, अ, चंडाल म्लेच्छ ऐसा उल्लेख आता है, ये भागवतम में भी आता है, पर ऐसे लोगों को अछूत मानना, हम्म, ये जो है इसका कहीं भी उल्लेख नहीं आता है। धर्मशास्त्र में भी कहीं ऐसे क्लियर नहीं है, no reference, no clear reference. तो ये कहाँ से आया है? ये इसको, ये जो भी हम हिंदुइज्म या sanatana dharma कहते हैं उसके मूल शास्त्रों में ये कहीं भी नहीं है।
हम्म।
तो इसको हिंदुइज्म से जोड़ना और यहाँ तक कि इसको sanatana dharma से इक्वेट करना, ये कंप्लीटली रॉन्ग है ये, क्योंकि ये भले ही ऐतिहासिक सत्य हो, but everything historical is not scriptural.
हम्म।
क्योंकि सब कुछ इतिहास में जो हुआ है जरूरी नहीं है कि हिस्टोरिकल इज स्क्रिप्चुरल और रिलीजियस और स्पिरिचुअल। तो जो भी भारत में हुआ है, हम ऐसे नहीं कहते कि सब sanatana dharma ही था।
हम्म।
और इसका क्या, किसका क्या सबूत है कि हम कह सकते हैं sanatana dharma नहीं है ये? तो इसका हम तीन दृष्टि से देख सकते हैं। हम्म, कि शास्त्रों में ही बताया गया है कि अभी कुछ कह रहे हैं कि हाँ ये अनटचेबिलिटी बहुत बुरी चीज है, हाँ हम भी स्वीकार करते हैं। जैसे आपने ही शुरुआत में बताया कि कोई भी धर्मगुरु है आजकल के समाज में, कोई भी अनटचेबिलिटी को प्रोपेगेट नहीं कर रहा है, अछूतता को प्रस्थापित करके उसको विस्तारित करने का बिल्कुल प्रयास नहीं कर रहा है। तो इसीलिए यह इसको इक्वेट करना कि अनटचेबिलिटी sanatana dharma और इसीलिए हमको sanatana dharma को इरेडिकेट कर देना चाहिए, ये क्या है? This is a horrendous misrepresentation. हम्म, ये न केवल एक गलत समझाना है, पर ये एक बहुत ही भयानक गलत समझा, समझ है या गलत समझाना है ये। Okay. So do you have any questions or clarifications till then? आप, आप कुछ कमेंट कर सकते चाहिए तो।
अ, नहीं प्रभु, मैं अभी तक आपकी बात समझ रहा हूँ कि हिस्टोरी, हिस्ट्री में जो भी च-, चीजें चल रही हैं वो sanatana dharma के अनुसार नहीं चल रही हैं। बहुत सारी चीजें अलग से भी चल रही हैं, sanatana dharma के कई बार नाम पे चलती हैं जिनका शास्त्रों में कोई रेफरेंस नहीं है। तो जो चीज गलत है, जो शास्त्रों में नहीं है, उसको sanatana dharma की तरह रिप्रेजेंट करना, मतलब, और उससे भी ज्यादा जो आप बता रहे हो उसको मान लेना कि ये वही है, मतलब sanatana dharma का मूल उद्देश्य ही अनटचेबिलिटी है, तो उसका तो कोई सेंस ही नहीं बन रहा है।
एग्जैक्टली।
एग्जैक्टली।
हम्म। तो अभी, अभी हम ये कह रहे हैं कि ये नहीं है, तो एक है सबसे पहले कि कैसे हम कह सकते हैं ये नहीं है, स-, हिंदू sanatana dharma और अनटचेबिलिटी एक नहीं है, कह सकते हैं नो स्क्रिप्चुअल रेफरेंस, ये पहली चीज हमने ऑलरेडी बता दी।
हम्म। करेक्ट। हम्म।
पर अभी कई और कारण देख सकते हैं हम। दूसरा कारण ये है कि हम कह सकते हैं कि मच इंटरनल रिफॉर्म, कि जो इंटरनल रिफॉर्म मतलब जो वैदिक संस्कृति, वैदिक शास्त्रों से ही जो लोग प्रेरित हुए हैं, उन्होंने ही इसके बारे में, इसके विरुद्ध में कहा है।
हम्म।
तो अगर हम देखते हैं कई भक्ति में संत हुए हैं, और जो भक्ति के संत थे वो अनेक लो, लोअर कास्ट थे।
हम्म।
महाराष्ट्र में गोरा कुंभार थे, हम्म, अ, ऐसे बहुत से संत हुए हैं जो अलग-अलग ये पॉटर थे, कुंभार मतलब पॉटर थे, पर ऐसे ही बहुत से ऐसे हैं कि जो कुछ कॉबलर थे, चामर थे।
हम्म। हम्म।
हम्म, तो अभी हम देखते हैं गौड़ीय वैष्णव पद्धति में भी हरिदास ठाकुर थे।
हम्म।
वह जो थे उनको साधारण पद्धति में म्लेच्छ कहा जाता था, क्योंकि वो sanatana dharma के बाहर के एक परिवार में जन्म हुआ था।
हम्म।
तो not only were they accepted, न केवल उनको स्वीकार किया जाता था पर उनको रिस्पेक्ट किया गया था कि अगर कोई कहता है कि यही sanatana dharma है, तो sanatana dharma में जो महान व्यक्ति, महान हस्तियां मानी जाती है, तो उनमें भी ऐसे लोग हैं जो नीचे के कास्ट थे।
हम्म।
और वह तो ऐसा बहुत इंटरनल रिफॉर्म हुआ है। और ऐसे नहीं कि ये इंटरनल रिफॉर्म कुछ लोगों ने ही किया है, अनेक भक्त संतों ने किया है।
प्रभु रिफॉर्म का मतलब यहाँ पे क्या बोलना चाह रहे हो कि किस मतलब रिफॉर्म, क्या रिफॉर्म हुआ है मतलब?
और फिर मतलब रिफॉर्म मतलब या करेक्ट करेक्ट हिस्टोरिकल रियलिटी, जो हिस्टोरिकल रियलिटी थी कि अनटचेबिलिटी जो था, तो उसको सही करना।
अच्छा। अच्छा, जो ओके, ओके, उसको मतलब इन संतों ने रिफॉर्म किया, सही किया, ओके। हम्म, हम्म, ठीक है।
हम्म, तो ठीक है, मतलब ये एक गलत चीज यहाँ पे आ गई है, तो वो कह रहे हैं कि गलत चीज ही sanatana dharma है, इसलिए आपको पूरा निकाल देना चाहिए इसको।
कहीं से आगे। हाँ।
हम्म, पर वो ये गलत चीज आ गई है तो उसी धर्म में उसके खिलाफ प्रतिकार किया गया है।
हाँ, समझ गया मैं। हम्म।
तो जैसे मैं बोला था स्लेवरी था, गुलामी थी क्रिश्चियनिटी में, तो जब अमेरिका में सिविल वॉर जब हुआ था, तो जो नॉर्थ और साउथ में होता, दोनों साइड में क्रिश्चियंस थे।
हम्म।
कुछ क्रिश्चियंस कह रहे थे कि, कि बाइबल के अनुसार स्लेवरी रखनी चाहिए, गुलामी रखनी चाहिए, और कुछ क्रिश्चियंस कह रहे थे कि नहीं रखनी चाहिए। तो क्या है कि किसी ने ये नहीं कहा कि क्रिश्चियनिटी, क्रिश्चियनिटी के कारण गुलामी हुई तो क्रिश्चियनिटी को ही आप निकाल दो। तो ये कहना ये बहुत गलत है एक तरह से।
और फिर दूसरा हम देख सकते हैं कि ये तो अनटचेबिलिटी कहाँ से आई है, तो इसको अभी मैं इसको I am not justifying it, I am not at all justifying it, I am only explaining it.
हम्म। हम्म।
कहाँ से आ सकती है, इसके बहुत से थियरीज है कि भारत का इतिहास है, भारत बहुत बड़ा विशाल देश था और सब पे किसी एक का नियंत्रण नहीं था, अलग-अलग पद्धतियां थी।
हम्म।
तो कई बार ये जो अनटचेबिलिटी का जो आया था वो एक तरह से हाइजीन से आया हो सकता है। नहीं कह रहा हूँ आ रहा है, जो लोग मलमूत्र ऐसी चीजों से, जो मांस से ऐसे संपर्क में रहते हैं तो उसमें जर्म्स आ सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो अभी जो लोग ऐसा काम हमेशा करते हैं तो उनको कुछ तरह से इम्यूनिटी आ जाता है उसमें, पर बाकी लोग इससे संपर्क नहीं है उतना, तो उनको उतना इम्यूनिटी नहीं आता है।
हम्म। हम्म।
तो, तो शायद जो हम जो टर्म्स यूज करते हैं जर्म्स या इम्यूनिटी, वो उस समय लोगों को वो टर्म्स यूज नहीं करते होंगे, पर एक तरह से थोड़ी बहुत समझ होती है। तो अभी जैसे कोविड के समय जो सोशल डिस्टेंसिंग हमने रखा था कि कोई और एक दूसरे के, एक दूसरे के पास नहीं आना चाहिए, तो वो क्या एक तरह के अनटचेबिलिटी का, तुम डोंट टच मी। तो अभी ये जो है, मैं एक स्पष्ट बोल रहा हूँ कि आई एम नॉट जस्टिफाइंग इट, ये सही है नहीं बोल रहा हूं मैं, ये बोला कि ये कहाँ से आया हो सकता है, इसके लिए अलग-अलग थियरीज बताई गई है।
हम्म, हम्म, हम्म। कहाँ से आया होगा?
और हाइजीनिक, हाइजीन की एक थियरी हो सकती है, ये सही होगी नहीं होगी पता नहीं, बट ये इट इज, ये एक शास्त्रों से आया हुआ एक डिस्क्रिमिनेशन जो है ये नहीं है। शास्त्रों में ऐसी पद्धति नहीं बताई गई कि किसी को आप अछूत बोल के उनको मानवीय स्तर से का आदर भी न दो, उससे भी नीचे कुछ कर दो, ऐसा भाव नहीं है। तो अभी कुछ लोग कहते हैं तो, तो ऐसे, ऐसे अलग-अलग कारण कोई ढूंढ सकता है और उसके लिए हिस्टोरिकल रिसर्च चाहिए, जो भी इसको करना है रिसर्च कर सकते हैं, but we are not justifying it.
हम्म।
पर अभी इसके लिए एक जस्टिफिकेशन दिया जाता है कभी-कभी कि जो पुनर्जन्म है, रीइंकार्नेशन एंड कर्मा, इसके द्वारा से बताया जाता है कि जो लोग ऐसे कार्य कर रहे हैं उनको बताया जाता है कि तुम्हारा, तुमने पूर्व जन्म में बुरे कर्म किए हैं, इसलिए तुम्हारा ऐसे जातियों में जन्म हुआ है और इसलिए तुमको अभी ऐसे ही रहना चाहिए।
तो प्रभु मेरी बेसिकली अंडरस्टैंडिंग ये बनी है कि जो, जो मेन प्रिंसिपल है जो भगवान Bhagavad-Gita के अगेन 4.13 में बता रहे हैं, वो गुण और कर्म के आधार पर ही है, मतलब मेन प्रिंसिपल वो है।
करेक्ट,
लेकिन अगर क्षत्रिय पुरुष है, क्षत्रिय स्त्री है, जब वो आपस में साथ में रहते हैं तो बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है कि उनका पुत्र भी क्षत्रिय ही होगा, ठीक है, या ब्राह्मण का पुत्र जो है ब्राह्मण होगा।
करेक्ट,
तो हालांकि वो प्रिंसिपल नहीं है, लेकिन प्रैक्टिस में और जो प्रैक्टिकल पर्पस से लगभग ऐसा ही होता था कि ब्राह्मण के पुत्र ब्राह्मण होते थे, क्षत्रिय के पुत्र क्षत्रिय होते थे। जब वर्ण व्यवस्था का ठीक से इस्तेमाल होता था तो वहां से जन्म भी इंपॉर्टेंट हो जाता है प्रैक्टिकल पर्पस से।
कि अगर किसी ब्राह्मण का पुत्र है तो मोस्ट लाइकली वो भी ब्राह्मण ही होगा, तो इसलिए वहां से जन्म को भी जो है धीरे धीरे इंपॉर्टेंस देनी शुरू हो गई।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली परफेक्ट।
हम्म हम्म
तो अभी कैसे है कि एक है जिसे विज्ञान में होता है, एक है साइंस और दूसरी है टेक्नोलॉजी।
हम्म
तो साइंस और टेक्नोलॉजी, अभी अभी मान लीजिए अभी हम जूम का टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं, इंटरनेट का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अभी इंटरनेट कैसे काम करता है ये बहुत कम लोगों को वास्तव में पता है, पर इंटरनेट का यूज बहुत सारे लोग करते हैं।
हम्म हम्म
तो उसी तरह से क्या है, एक है फिलोसॉफी, तत्वज्ञान, और दूसरा है कल्चर, संस्कृति। तो तत्वज्ञान क्या है वह बहुत से लोगों को पता नहीं होता है, पर वो संस्कृति उसका अनुशीलन कर रहे हैं। तो अभी मान लीजिए अभी कोई कोई अभी अभी कोई फोन यूज करता है, तो अभी उसको बोलते हैं कि ठीक है आप जो फोन है पानी में यूज मत कीजिए, हम्म? उससे कुछ उससे कोई शॉक हो सकता है, कुछ बीमारी, कुछ हानि हो सकती है।
हम्म
पर लोग उसको ध्यान नहीं देते, शायद यूज करते, एक बार यूज किया, दूसरी बार यूज किया, कुछ फर्क नहीं पड़ा। दस बार यूज करने के बाद एक बार ऐसे हो सकता है कि वो पानी के कारण उसका विस्फोट हो जाता है। तो अभी ये क्यों हुआ है, ऐसे नहीं है कि वो फोन खराब है, वो फोन कैसे इस्तेमाल करना है उसका ज्ञान जो है वो जो कम प्रचलित है। तो वैसे ही क्या है, तो उसी तरह से क्या है, तत्वज्ञान एक है, पर जब वो तत्वज्ञान संस्कृति में चला जाता है तो कल्चर में कई बार कुछ चीजें आती है वो फिलोसॉफी से आती है, पर कई चीजें जो होती है वो सुपरस्टिशन से भी आती है, वो अंधविश्वास से आती है।
हम्म
कई चीजें वो केवल एक तरह से ट्रेडिशन से आती है, परंपरा से आती है, पर वो ट्रेडिशन स्क्रिप्चर से नहीं आ रहा है। इसीलिए जब अगर भगवान गोवर्धन लीला में पूछते हैं वो व्रजवासी उन्ना महाराज को, जो आप ये जो इंद्र की पूजा कर रहे हैं ये शास्त्रों के अनुसार है या ये रीति रिवाज के अनुसार?
हम्म
मतलब scriptural is not necessarily equal to traditional.
हम्म
तो ये थोड़ा स्मॉल पॉइंट, ये थोड़ा सूक्ष्म पॉइंट है, पर ये महत्वपूर्ण पॉइंट है कि भले ही भारत में जाति पद्धति हो और जाति पद्धति को जन्म से बताया गया हो, यह स्क्रिप्चर से क्या आया है, वर्णाश्रम आया है।
हम्म हम्म
हम्म? और जो रीति है वो उससे कास्ट सिस्टम आई है। और ये जो कास्ट सिस्टम है इसका शास्त्रों में ही, शास्त्रों के आधार पर अनेक विचारवंतों ने इसका खंडन भी किया है।
तो इसलिए ये कोई कहेगा कि जन्म पुनर्जन्म के तत्वज्ञान के अनुसार इसको कास्ट सिस्टम को बताया गया है, हाँ ठीक है, वो एक कारण है, बट वो सोल कारण नहीं है। और इसीलिए शास्त्रों में भी अनेक अपवाद है, ऐसे अनेक उदाहरण हैं। जैसे भागवत में उदाहरण आता है कि जो भरत महाराज होते हैं उनके अनेक पुत्र होते हैं और उनके कुछ पुत्र ब्राह्मण बन जाते हैं, कुछ पुत्र वैश्य बन जाते हैं, कुछ पुत्र संन्यासी बन जाते हैं। तो और उसमें कुछ गलत नहीं बताया गया है, मतलब ऐसे इसको इस तरह से नहीं बताया गया ये गलत है।
हम्म।
तो ये जो है कि ये जाति पद्धति जो है आज जो भारत में है और जो भारत के इतिहास में थी, उससे कई बुरी चीजें हुई है और उसको कोई डिनाई नहीं कर रहा है, पर ये शास्त्रों से आया है, ये this is the essence of sanatana dharma, ये भी बिल्कुल सही नहीं है।
हम्म।
तो कर्मा एंड रीइंकार्नेशन से डिस्क्रिमिनेशन होगा ये जरूरी नहीं है।
प्रभु जी ऐसे तो फिर हर एक चीज में ही है ये बात, तो फिर खाली शास्त्रों में क्या, ऐसे तो डॉक्टर बेबी में ही है। जरूरी नहीं है कि जो डॉक्टर की एग्जैक्टली प्रैक्टिस है सभी डॉक्टर उसको फॉलो कर रहे हो, या मतलब हम देखते हैं कि मेडिकल उसमें कितनी बार गलत एडवाइस भी देते हैं, अपनी मनगढ़ंत बहुत सारी चीजें बना लेते हैं, या फिर अपनी प्रैक्टिस करते करते वो कुछ ऐसा सीखते हैं जो शास्त्रों में, मतलब उनके हिसाब से जो उनके मेडिकल बुक्स में नहीं है। ठीक है, ये तो फिर पॉलिटिक्स में भी हो सकता है, पुलिस में भी हो सकता है, अलग अलग धर्मों में तो हमने देखा ही है। मतलब ये तो हर एक चीज में ऐसे हो सकता है कि जो मेन प्रिंसिपल्स हैं वहां से हटके बहुत सारी चीजें जो हैं वो धीरे धीरे उसमें जुड़ गई, कुछ सही जुड़ गई, कुछ गलत जुड़ गई, जिनका गलत समझ हुई। तो ये तो फिर sanatan dharma के ऐसे तो फिर दुनिया की हर एक चीज को इरेडिकेट कर देना चाहिए। अगर उसकी किसी गलत चीज को पकड़ के तुम उसी के साथ उसको एसोसिएट कर दो कि ये है ही है, जैसे आपने बताया क्रिश्चियनिटी का एग्जाम्पल दिया, इस्लाम का एग्जाम्पल दिया, तो दुनिया की हर एक चीज में होता है इस तरीके से, तो फिर तो हर एक चीज को इरेडिकेट इरेडिकेट कर दो इस तरीके से तो।
एग्जैक्टली, बिल्कुल ये तो सही है कि अभी हम देखेंगे जो जो लोग ये बता रहे हैं, ऐसे लोग काफी लोग ये बहुत लेफ्ट विंग के लोग होते हैं।
हम्म।
ये लेफ्ट विंग मतलब कम्युनिज्म होता है, उसमें सोशलिज्म, कम्युनिज्म ये सब होता है।
हम्म। हम्म।
तो अभी अगर हम देखते हैं कि एप्लीकेशन जो हुआ है, जब अप्लाई करते हैं तो कई बार मिस एप्लीकेशन होता है उसका।
हम्म।
हम्म? तो अगर हम कम्युनिज्म कम्युनिज्म का उदाहरण देखते हैं तो सोवियत रशिया और चाइना, इन दोनों में कम्युनिज्म का अप्लाई किया गया था। हम्म? और लगभग सत्तर सालों तक चला ये, 1917 से लगभग 1989 तक। और इसका क्या परिणाम हुआ? इसका परिणाम ये हुआ कि बिना किसी युद्ध के 100 मिलियन डेथ्स, कि इतने सारे लोगों की मृत्यु हो गई।
हम्म।
सरकार ने ही जो भी राष्ट्र स्टेट के खिलाफ है उसका वध कर दिया।
तो अभी जो लोग आज मार्क्सिस्ट है, कम्युनिस्ट है, सोशलिस्ट है, और उनको पूछते हैं कि बताते हैं कि तुम्हारे तत्वज्ञान से, तुम्हारे आइडियोलॉजी से इतने सारे लोगों की मृत्यु हो गई, तो वो कहेंगे तुरंत कि एक्चुअली स्टालिन, लेनिन जो थे ये कम्युनिस्ट नहीं थे, उन्होंने कार्ल मार्क्स की शिक्षाओं को मिसअप्लाई किया है। तो तभी वो जस्टिफाई करेंगे मिस एप्लीकेशन है।
हम्म।
पर जब कास्ट सिस्टम होती नहीं, ये मिस एप्लीकेशन नहीं है, ये एक्चुअल टीचिंग है।
<laughs>
तो this is a game that can be played both ways.
हम्म।
तो ये ऐसी तलवार है, दोनों तरह से कट सकती है। अगर आप उसको इस्तेमाल करने वाले हो sanatana-dharma के खिलाफ, तो वो आपकी जो आइडियोलॉजी उसके खिलाफ भी इस्तेमाल हो सकता है।
हम्म। यस प्रभु जी। प्रभु मुझे समहाउ, अ, मैंने ठीक से इसको पढ़ा तो नहीं, लेकिन इन जनरल मेरी अंडरस्टैंडिंग बनी थी कि जो कास्ट सिस्टम है इसको फॉर्मली जो है वो ब्रिटिशर्स ने इन-, इंडिया में इंट्रोड्यूस किया। मतलब ये एक अनकही बात थी इस कास्ट सिस्टम पहले, लेकिन ब्रिटिशर्स ने प्रॉपर डॉक्यूमेंट के साथ, मैंने एक बार शायद, अ, सुधांशु त्रिवेदी जी को सुन रहा था मैं, जो बीजेपी के मिनिस्टर हैं, उन्होंने शायद, अ, ऐसा कुछ मेंशन किया था कि पहली बार वो किसी नाम बता रहे थे ब्रिटिशर का कि उसने डॉक्यूमेंटेड की थी कि 3000 जातियां हैं भारत में अलग-अलग तरीके से, मतलब जो कुमार हैं इस, इस तरीके से। तो, अ, क्या इसका मतलब यह है कि जो कास्ट सिस्टम है वो कहीं ना कहीं इंट्रोड्यूस हो गया था हमारे ट्रेडिशन में, कल्चर में समय के साथ, लेकिन, अ, ब्रिटिशर्स ने इसको बहुत फॉर्मलाइज करके, बहुत ज्यादा प्रोपेगेट करके, मतलब इसको एक तरह से पूरा नाम दे दिया कास्ट सिस्टम का, और उसको भेदभाव की तरह जो है sanatana-dharma के साथ जोड़ने का काम जो ब्रिटिशर्स ने किया है, ऐसा कुछ है क्या, या ऐसा नहीं है और पहले से ही ये जुड़ा हुआ था उनके, उनके हम्म।
अगर हम देखते हैं कि या थोड़ी कॉम्प्लेक्स हिस्ट्री है, but since you brought this point I try to explain it कि भारत में जो इन्वेडर्स थे जिन्होंने आक्रमण किया, अभी दो कह सकते हैं, एक है इस्लाम के इन्वेडर्स।
हम्म।
अभी इस्लामी की एक जगह से नहीं, कुछ, अ, कुछ टर्की से आए थे, कुछ अरब से आए थे, अलग अलग जगह से आए थे वो। और दूसरे थे जो कॉलोनियलिस्ट, उनमें से ब्रिटिश मेन थे, फ्रेंच भी आए, पोर्चुगीज भी आए, उनका ज्यादा परिणाम नहीं था। अभी इस्लामिक जो लोग आए उन्होंने there was no socio economic disturbance, कि उन्होंने शायद क-, सांस्कृतिक स्तर पे, धार्मिक स्तर पे थोड़ा विध्वंस किया, मंदिरों को तोड़ा, इसको तोड़ा, उसको तोड़ा, पर ये समाज का जो ऑर्गेनाइजेशन था उसको उन्होंने कुछ ज्यादा इंटरफियर नहीं किया।
हम्म।
उन्होंने क्या कहना, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे इस वर्ण के लोग काम कर रहे हैं, वहां पे उस वर्ण के लोग काम कर रहे हैं, वहां पे उस लोग के वर्ण का, उनका क्या था, जहां तक हमको टैक्सेस मिल रहे हैं ठीक है, अभी और कुछ जरूरत नहीं हमको।
हम्म।
क्योंकि यार इस्लामिक जो लोग थे वो they became residents of India.
हम्म।
आज भी बहुत से लोग जो इस्लामिक रूल थे वो भारत में रह रहे। तो ब्रिटिश कभी ज्यादा लोग नॉन नॉन रेजिडेंट्स ही रहे वो। एक तो ब्रिटेन सबसे पहले छोटा सा देश है, उसकी पॉपुलेशन भी बहुत छोटी सी है। और वहां से जब ब्रिटेन से जब लोग भारत में आते थे, उनको लगता था कि ये भारत तो बहुत ही गर्म देश है, इसमें इतनी सारी बीमारियां हैं, इतनी गर्मी है। तो वो जब भारत में आते उनको लगता था भारत में जाना एक तरह से उनके लिए एक पनिशमेंट है।
हम्म।
तो वो तो इसीलिए क्या था कि अभी इस्लामिक समय में भारत में जो जो भी जो भी पद्धति थी, जाति पद्धति हो या जो भी हो, जो वर्ण के अनुसार चल रही थी, क्या उसमें भेदभाव था? हो सकता है भेदभाव था, पर उससे किसी को ज्यादा प्रभाव नहीं हो रहा था। क्यों? क्योंकि जो अलग अलग वर्ण के लोग थे वो अलग अलग एरियाज में अपना काम कर रहे थे। तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये सब अपने अपने एरियाज में काम कर रहे थे। तो और इसके कारण क्या था, जो इससे फंक्शनल एरिया सबका अलग था। पर जब ब्रिटिश लोग आ गए तो उन्होंने क्या किया, सोशो इकोनॉमिक डिसरप्शन कर दिया। क्योंकि उनकी केवल ये इच्छा नहीं थी कि हमें भारत में राज्य करके भारत से टैक्स लेना है, उनको भारत की सारी इकोनॉमिक सिस्टम को बदलना था। उनका उद्देश्य क्या था कि हम अगर ये ब्रिटेन है और ये भारत है, तो भारत से हम रॉ मटेरियल्स वहां पे भेजेंगे, और फिर वहां से फिनिश प्रोडक्ट्स यहाँ पे लाएंगे, और फिर उससे क्या करेंगे हम, उससे हम बहुत प्रॉफिट करेंगे। तो भारत में कॉटन रुई बनाएंगे, उसे उगाएंगे, उसको हम मैनचेस्टर में लेके जाएंगे, मैनचेस्टर में कपड़े बनाएंगे और फिर वो कपड़े भारत में बेचेंगे, और उससे क्या होगा, हमको बहुत प्रॉफिट होगा। इसीलिए गांधी जी ने खादी चालू किया था कि बोले कि हम खादी पहनेंगे तो क्या है, यहीं से हम बनाएंगे, यहीं से हम उगाएंगे, तो हमारा पैसा जो है वहां पे नहीं जाएगा। तो अभी ऐसा चेंज करने के लिए उनको भारत के जो सोशो इकोनॉमिक सिस्टम था, जो आर्थिक पद्धति थी, उसको उध्वस्त करना बहुत जरूरी था। हम्म। उसके बिना उनको ज्यादा फायदा नहीं होता था। क्योंकि क्या है, अभी मुस्लिम लोग जो भारत में आए थे, अगर भारत समृद्ध रहेगा तो वो भारत में रहते वो भी समृद्ध रहेंगे।
हम्म।
पर जो ब्रिटिश लोग थे उनको भारत की समृद्धि नहीं चाहिए थी, उनको ब्रिटेन की समृद्धि चाहिए थी। तो इसीलिए भारत को किस तरह से रिऑर्गेनाइज करना है जिससे कि ब्रिटेन की संस्कृति बढ़, समृद्धि बढ़ जाए, तो वो एक तरह से उनका उद्देश्य था। इसीलिए उन्होंने क्या किया, जो जो सोशल डिवीजन था कि ठीक है ये लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं, ये लोग वहां पे काम कर रहे हैं, उस सबको उध्वस्त कर दिया। और उसके कारण जो जो फंक्शनल सिस्टम थी, जो कार्य करने वाली सिस्टम थी, वो उध्वस्त हो गई, तो तभी भेदभाव जो है वो ज्यादा प्रकट हो गया। प्रकट हो गया मतलब क्या है कि जब एक वर्ण के लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं, दूसरे वर्ण के लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं, ठीक है, सब अपने अपनी जगह में एक तरह से संतुष्ट है, एक तरह से समृद्ध है। ऐसे नहीं है कि जो वैश्य लोग या शूद्र लोग वो बहुत गरीबी में रह रहे थे, अपने अपने परिस्थिति के अनुसार वो भी रह रहे थे।
हम्म।
पर जब वो सिस्टम पूरा उध्वस्त हो गया और उध्वस्त किया गया, तो फिर जो भेदभाव है ये और ज्यादा ज्यादा उसका परिणाम होने लग गया कि there is a difference between separation and discrimination.
हम्म।
ये दोनों अलग नहीं है, ये अलग है वास्तव में। सेपरेशन मतलब तुम यहाँ पे काम करो, हम यहाँ पे काम करते हैं, ये ठीक है, अगर जरूरत है तो कर सकते हैं। पर उससे जो भेदभाव है कि तुम यहाँ पे काम कर ही नहीं सकते हो, तुम यहाँ पे काम करोगे तो तुम गलत हो, तुम बुरे हो,
हम्म।
यह कब विद्यमान होने लग गया? जब समाज की जो पद्धति थी वह उध्वस्त होने लग गई। तो कह सकता है नहीं, पहले के भी समाज की पद्धति जो तो बुरा बुरी ही थी, पर अभी जाति पद्धति अगर कोई कह रहा है, जो अगर कोई कहता है कि कास्ट सिस्टम और वर्णाश्रम एक ही है, हुँ? कोई ऐसे दावा करता है, जैसे क्लेम है ऐसे कि ये एक ही है, तो फिर हम सवाल कर सकते हैं कि कहीं भी अगर बहुत भेदभाव हुआ है किसी समाज में, तो अगर भेदभाव हुआ है तो फिर उससे क्रांति हुई है। जहां भी अगर मान लीजिए गरीब लोग यहाँ पे है और अमीर लोग बहुत ऊपर है, तो अगर ये बहुत भेदभाव रहता है तो फिर क्या गरीब लोग क्रांति कर लेते हैं, रेवोल्यूशन हो जाता है।
हम्म।
जैसे फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था, रशियन रेवोल्यूशन हुआ था। पर अ, आ, पर हम देखते हैं भारत जो था, भारत में हजारों सालों से क्या है, समृद्धि रही थी। Thousands of years there was prosperity. जब भले ही भारत का लगभग 700-800 सालों तक आ, आ, मुसलमान लोगों ने राज्य किया, फिर भी भारत समृद्ध रहा। क्यों? This prosperity came from the socio economic system, socio economic arrangement. तो अगर जो जो हम कुछ जातियों के लोग हैं जो नीचे निचला माना जाता है, अगर वो लोग इतने दुखी इतने पीड़ित रहे थे तो फिर उन्होंने क्रांति क्यों नहीं की? अगर वो इतने पीड़ित रहे थे तो जब भारत में अधिकांश रूप से मुसलमान राज्य था, तभी सारे नीची जातियों के लोगों ने मुसलमान धर्म क्यों नहीं अपना लिया?
हम्म।
उसके पहले भी जो अब हम फिफ्थ सेंचुरी बीसी देखते हैं, fifth century AD to BC, तो ये फिफ्थ सेंचुरी सॉरी उस समय में बुद्धिज्म और जैनिज्म काफी था। इस हजार सालों में जब बुद्धिज्म और जैनिज्म था तभी सारे नीचे के लोगों के लोगों ने क्यों नहीं उस धर्म को अपना, उन धर्मों को अपना लिया। हम्म?
प्रभु आपने कौन सी से कौन सी सेंचुरी बोला? अच्छा, फाइव फिफ्थ बीसी से fifth, okay, thousand year, okay.
हाँ, फिफ्थ सेंचुरी से फिफ्थ तक।
हम्म
और फिर लगभग हम कहते हैं वन थाउजेंड एडी में पहले इस्लाम के लोग आए थे, पर लगभग वो सेवनटीन हंड्रेड तक उनका राज्य था, सेवनटीन हंड्रेड एटीन हंड्रेड तक कह सकते हैं।
हम्म हम्म
तो इस समय में ये सारा समाज में भारत की जो प्रॉस्पेरिटी थी ये बहुत रही है। तो अगर ये सोशो इकोनॉमिक सिस्टम इतना खराब था तो लोग इत, तो ये राष्ट्र इतना प्रॉस्परस क्यों रहा? लगता कि ठीक है, जो नीचे की जाति के लोग थे उनको कोई उनको कोई ऑप्शंस नहीं थे इसलिए वो समृद्ध था, पर उनको ऑप्शंस थे, वो धर्म छोड़ के दूसरे धर्म में जा सकते थे, पर फिर भी नहीं गए।
हम्म हम्म
सो ये पॉइंट ये कहने का ये उद्देश्य है कि कि जो सेपरेशन था वो था, पर सेपरेशन से डिस्क्रिमिनेशन, डोमिनेशन, पर्सिक्यूशन, दूसरे लोगों का दमन करना, दूसरे लोगों को बुरा मानना, दूसरे लोगों का शोषण करना, ऐसे नहीं था। हम्म? और जहां तक हम कह सकते हैं कि इस सरकार का जो हायरार्की था कि कुछ जातियों को ऊपर मानना, कुछ लोगों की जाति, कुछ लोगों को नीचे मानना, ये तो ब्रिटेन में भी था। ब्रिटेन में था एक, उनको जेंट्री कहते थे, जेंट्री थे या उसको एरिस्टोक्रेसी, वो जो वहां पे राजा लोग होते थे या जो राज जैसे ड्यूक्स, लॉर्ड्स वगैरह सब होते थे। और फिर उसके उसके बाद में जो था वो जो, जो ऐसे अलग अलग प्रकार के लोग थे, सर्फ्स कहा गया था उनको, दो अलग अलग प्रकार के लोग थे। ये ब्रिटेन में भी था, ऐसे नहीं है कि ये केवल भारत में था कि कुछ लोग ऊंचे हैं, और ये भी बर्थ से ही था।
हम्म हम्म।
कोई कोई एरिस्टोक्रेट, कोई ड्यूक के फैमिली जन्मा है, कोई लॉर्ड के फैमिली, वाइकाउंट के फैमिली जन्मा है, तो उसका जो बेटा था वो, वो ड्यूक या वाइकाउंट या प्रिंस जो भी बन जाएगा। और जो कोई फार्म जो कोई फार्मर है, कोई किसान के फैमिली जन्मा है, तो उसको किसान ही बना रहना पड़ेगा। तो ये जो सिस्टम, हम्म, ये
प्रभु जी यही हम्म, नहीं यही पॉइंट मेरे को, सॉरी प्रभु, आई थिंक हम हम दूसरे एक दूसरे के पास थोड़ा लेट पहुंच रही है।
या या
मैं ये जो पॉइंट मैं बोलना चाह रहा हूँ कि यही मेरी मेरी अंडरस्टैंडिंग, मुझे यही अंडरस्टैंडिंग बनी थी कि क्योंकि वहां पे ये बर्थ बेस्ड कास्ट सिस्टम था, तो जब वो इंडिया में आए तो उन्होंने इसको भी उसी नजर से देखा और समझा, और उसी तरीके से इन्होंने इसको डिफाइन किया और प्रोपोगेट करा, तो यहाँ पे भी वो बर्थ बेस्ड का और ज्यादा इसका जो है प्रचलन आ गया मतलब।
हाँ, पॉसिबल है ये कि वहां पे देखो, इसलिए क्या था, एक है क्लास सिस्टम
हम्म।
और दूसरा है कास्ट सिस्टम।
हम्म।
हम्म। तो अभी क्लास सिस्टम जो है वो आज के भी समाज में है।
हम्म।
अभी क्लास सिस्टम अगर आप फ्लाइट में जाते हो तो एक इकोनॉमी क्लास है, एक बिजनेस क्लास है, एक फर्स्ट क्लास है, और उसमें फैसिलिटीज अलग अलग है।
हम्म। हम्म।
तो अभी जो क्लास सिस्टम जो फॉर एग्जाम्पल अभी जो है इकोनॉमी के आधार पर है कि किसके पास कितना पैसा है उसके आधार पर है। पर इसके पहले जो पाश्चात्य देशों में था वो बर्थ के आधार पर था। तो जो वहां पे जो क्लास कास्ट क्लास सिस्टम था वो बर्थ के आधार पर था। भारत में जो अगर कास्ट सिस्टम था वो बर्थ के आधार पर था। पर जो वर्णाश्रम था, नहीं, का, कास्ट सिस्टम, जाति पद्धति में बोल रहा हूं मैं, वर्णाश्रम जो था वो गुण और कर्म के आधार पर था।
बर्थ के और गुण के का सिस्टम, ओके। हम्म। हम्म। हम्म।
तो अभी एग्जैक्टली कब वर्णाश्रम जो था वो कास्ट सिस्टम में बदल गया और कितना बदला वो, कितना वो, उसको हिस्टोरिकल रिसर्च करना पड़ेगा।
हम्म।
तो generally unless there is very clear evidence, I don't want to blame all the problems of India on the West, क्योंकि इंडिया में भी कास्ट सिस्टम था।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जो जो जन्म के अनुसार जो भेदभाव हो रहा था वो भेदभाव पहले भी था।
हम्म।
जैसे कि हम देखते हैं कि चैतन्य चरितामृत में उल्लेख आता है कि किसी ब्राह्मण पर किसी म्लेच्छ का पानी भी गिर जाएगा तो उसका वो ब्राह्मण का जात चला जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा उल्लेख था। तो ये ये एक प्यूरिटी, शुद्धि के अनुसार जो भेद था वो था, पर वो जन्म के अनुसार कितना था, किस हद तक था, वो उसको वो कब शुरू हुआ, कब न केवल कब शुरू हुआ, कब वो प्रचलित हो गया, कब वो स्प्रेड हो गया।
हम्म। हम्म। और कब शुरू हुआ? हम्म। हम्म। प्रचलित हो गया। हम्म। हम्म।
पर हम ये जानते हैं कि ब्रिटिश आने के पहले भी 14, 15, 16 सेंचुरीज, खास करके ये तीन सेंचुरी जो है फोर्टीन्थ टू अराउंड 16 सेंचुरी, इसमें भक्ति बहुत स्प्रेड हुई भारत में।
हम्म। हम्म।
17 18 में था, पर इन दिनों भक्ति बहुत स्प्रेड हुई। और भक्ति में जो कास्ट सिस्टम था उसका बहुत रेफ्यूटेशन हुआ है,
हम्म।
उसके खिलाफ काफी कुछ हुआ है। तो मैं पॉइंट यह है कि वी डोंट हैव टू, अगर सना, कोई कहता है sanatana dharma का मतलब है ये ही है कि ये अनटचेबिलिटी या कास्ट सिस्टम है, तो मान, ठीक है, मान लीजिए, पर उसका खंडन इसी sanatana dharma में ही हुआ है, तो उसको इरेडिकेट करना ये बिल्कुल, ये न केवल बिल्कुल गलत है, बट ये दिस इज इज हॉरिबल, ये घृणास्पद है वो।
हम्म। हम्म।
हम्म?
करेक्ट प्रभु, ये बहुत अच्छे से प्रभु आपने बहुत अच्छे से क्लैरिफाई करा ये चीज, मतलब मुझे एटलीस्ट बहुत अच्छे से समझ में आ गई और आई होप जो पॉडकास्ट देख रहे होंगे उनको भी समझ में आएगी कि एग्जैक्टली अनटचेबिलिटी का सिस्टम का हमारे शास्त्रों में कोई रेफरेंस नहीं है और कहाँ से और कैसे ये चीज़ें धीरे धीरे समाज में घुस गई और किस तरीके से हमारे sanatana-dharma में ही जो हमारे धर्मगुरु पास्ट में रहे आज भी जो हैं वो लगातार जो भी कुरीतियां कहीं ना कहीं से जो उसमें ऐड हो गई उसको प्रयास रहता है उनको हटाने का। तो कायदे से तो पॉलिटिशियंस को भी इसका प्रयास करना चाहिए, लेकिन वो हर एक चीज को अपनी स्वार्थ की दृष्टि से देखते हैं।
हम्म
तो अभी प्रभु क्या करें, मतलब एक एक नॉर्मल इंसान किस तरह से इस चीज को क्या रिएक्शन क्या रिएक्शन होना चाहिए?
हम्म
मतलब सोशल मीडिया पे जाके हर कोई अपनी भड़ास निकाल लेता है, बट अभी प्रैक्टिकली क्या सोल्यूशन क्या है इस चीज का?
एग्जैक्टली।
क्योंकि मुझे नहीं लगता पॉलिटिशियंस इंटरेस्टेड हैं जानने में कि सही क्या है। मुझे तो लगता है बल्कि शायद वो जानते हैं, लेकिन वो उस बात को अपने अपने स्वार्थ के हिसाब से जो चीज हम्म
हाँ, तो मैं तुम्हारा यस, मैं तीन चीजें बता था कि एक्सप्लेन, एक्सपेल और एक्सपोज।
हम्म
तो मैं एक्सप्लेन अभी तक जो क्या है वो सारा एक्सप्लेन था कि, कि कहाँ से क्या आया है और क्या सत, क्या एक तरह से शास्त्रों के अनुसार सत्य है।
हम्म हम्म हम्म
अभी एक्सपेल मतलब क्या कि जो अगर कुछ कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन है, अनटचेबिलिटी जो है, इसको आजकल के कोई भी धर्मगुरु स्वीकार नहीं कर रहे और कहीं प्रचलित है तो उसका भी खंडन कर रहे हैं।
हम्म हम्म करेक्ट।
अभी कास्ट सिस्टम जो है उसका भी काफी हद तक खंडन हो रहा है। तो अभी मैं साउथ में हैदराबाद में गया था, वहां पे एक temple of statue of equality बनाया है कि रामानुजाचार्य की जो है, रामानुजाचार्य जैसी संप्रदाय महान संत थे और कैसे उन्होंने ये ग्यारहवीं शताब्दी में ही कैसे उन्होंने ग्यारह, कैसे उन्होंने जाति की पद्धति का खंडन किया है और उनको उन्होंने किस तरह से इसके बारे में भक्ति के आधार पर, शास्त्रों के आधार पर सबको समानता के बारे में बताया गया है। और यह Bhagavad-Gita में भगवान बताते हैं। अगर हम देखते हैं नौवें अध्याय के बैतीस से तैंतीस श्लोक में, वो कहते हैं कोई भक्ति करता है तो किसी भी वर्ण का हो, किसी का जन्म हो, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। मामी पार्थ व्यापाश्रित्य ये पीस्यु पाप योनय।
हम्म
मान भी लेते हैं किसी की योनि बुरी है, पूछे पूर्व जन्म का कर्म बुरा है इसलिए नीचे जन्म जिन्हें नीचे के नीचे के जातियों में जन्म हुआ है, और फिर उन सबका उद्धार हो सकता है।
हम्म
तो जो भ्रांत धारणा है इसका हमें जरूर खंडन करना चाहिए। तो इसको एक्सपेल कर देना चाहिए आजकल के समाज से, बर्थ बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन।
हम्म हम्म
और श्रील प्रभुपाद जी ने ये बहुत ही स्ट्रांगली किया है। जब प्रभुपाद जी ने खास करके पाश्चात्य देशों में प्रचार किया और वहां पे जो लोग जिनको साधारणतः वर्णाश्रम से पूरा बाहर माना जाता था, न केवल उनको स्वीकार किया पर उनको गुरु बनने का आदर दिया।
हम्म हम्म
न केवल आदर दिया, एक्चुअली पात्रता दी उन्होंने।
हम्म
तो क्या है जो है वह इस तरह से जो डिस्क्रिमिनेशन है, अगर जो फोर्थ लेवल बताया मैंने कि जो इसके चार चीजें बताई थी sanatana-dharma का क्या अर्थ लोग लेते हैं, तो चौथा क्या है कि स्पिरिचुअल नॉलेज, कि जो आध्यात्मिक ज्ञान जो है उसका अगर हम और प्रचार, प्रचार करते हैं, उसको और सम-, समझते हैं और समझाते हैं, तो फिर क्या है, ये जो एक्सपेल अपने आप हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो कैसे है कि एक तरह से अलग-अलग भ्रांत धारणाएं हैं, उनका खंडन करने लगेंगे तो अनेक भ्रांत धारणाएं हो सकती है। तो अगर हमको देखना है थ्री प्लस फाइव क्या है, तो अगर हम थ्री प्लस फाइव एट है ये प्रस्थापित कर देते हैं तो वो नाइन नहीं है, सेवन नहीं है, इलेवन नहीं है, वो अपने आप हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म? तो अगर हम एक्सप्लेन करते हैं तो एक तरह से वो बाकी सब जो है एक्सपेल हो जाएगा। पर कभी-कभी कोई भ्रांत धारणा बहुत रहती है, उसका हमें खंडन करके ठीक है ये धारणा है पर ये वैदिक शास्त्रों के अनुसार नहीं है, हम्म, इसीलिए इनको हमें एक्सपेल कर देना चाहिए। और काफी भी, अभी, अभी हम, आ, ISKCON के भी काफी भक्त है। अभी ISKCON ने ट्राइबल केयर मिनिस्ट्री चालू किया है, जो, जो अलग-अलग ट्राइबल लोग होते हैं जिनको शायद, शायद, शायद पहले से उनको ऐसे बताया गया है कि आप नीचे की जाति के हो, आप वर्णाश्रम में नहीं हो, उन सबके और आउटरीच हो रहा है, उन सबका देखा जा रहा है। वो बहुत से लोग जो है भक्ति में, भक्ति में आध्यात्म की ओर आ रहे हैं, स्वीकार कर रहे हैं। तो ये भ्रांत धारणा को एक्सपेल करना चाहिए। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको एक्सपोज करना जरूरी है कि उनके अल्टीरियर मोटिव्स, उनके जो उद्देश्य है वह स्वार्थी उद्देश्य होते हैं, उसको हमें एक्सपोज करना है। तो ऐसे नहीं है कि कोई भी अगर जाति पद्धति के बोल रहा है तो उनका उद्देश्य बुरा ही होगा, पर कोई अगर ऐसे बोल रहा है वो अज्ञान से बोल सकता है या फिर, या फिर वो, वो एक बुरे उद्देश्य से बोल सकता है। तो अगर कोई, अ, एक रैशनल डिस्कशन, एक तर्क वितर्क के आधार पर बातचीत से कोई समझने को तैयार नहीं है, जानबूझ के वो भ्रांत, भ्रांत धारणा रखता है, तो फिर उस, उनको, उनके एजेंडा को एक्सपोज करना जरूरी है। तो अभी ये एक्सपोज करना मतलब क्या कि जो व्यक्ति है एक तरह से एक सत्य है, पर एक वो कोई गलत बता रहा है अनजान के कारण, दूसरा गलत बता रहा है कि उसको वही धारणा जो है उससे उसका फायदा होगा।
जानबूझकर। हम्म। हम्म।
तो अगर अभी कास्ट जो है वो अगर इंडिया में अभी तक अलाइव है तो मोस्टली वो क्यों है, वो वोट बैंक पॉलिटिक्स के कारण है।
हम्म। करेक्ट।
हम्म। अभी एक और चीज है कि मैरिज में भी लोग थोड़ा कास्ट का ध्यान रखते हैं, पर कि मुझे जिस जाति में जन्म हुआ है उसी जाति के, अ, के से शादी में शादी करनी है।
हम्म।
पर यह क्या है कि this is not so much यहाँ पे जो हो रहा है वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, वो सिलेक्शन है।
हम्म।
इसमें थोड़ा फर्क है।
हम्म।
सिलेक्शन मतलब क्या है कि जब कोई विवाह करना चाहता है तो फिर वो कॉम्प्लिकेटेड है, किससे विवाह करना चाहिए किससे विवाह नहीं करना चाहिए।
हम्म।
तो सिलेक्शन के लिए अलग-अलग लोग अलग-अलग रेफरेंस पॉइंट रखते हैं। कुछ लोग रेफरेंस पॉइंट रखते हैं कि तुम्हें मुझे इस जो व्यक्ति की आमदनी, उसका एजुकेशन लेवल इतना ही होना चाहिए, उसकी जो अर्निंग इतना होना चाहिए, या उसके फिजिकल एट्रीब्यूट्स ऐसे होने चाहिए। तो एक तरह से ये सेक्सुअल सिलेक्शन ये बायोलॉजी का ही फीचर है कि लोग जब हर योनि में जब व्यक्ति किसी को मेट को ढूंढ रहा होता है तो कुछ ना कुछ क्राइटेरिया यूज करते हैं।
हम्म।
तो अभी जब लोग कास्ट का क्राइटेरिया यूज करते हैं, उसका उद्देश्य क्या होता है कि इट्स मोर ऑफ, न केवल उस कुल में जन्म, उस जाति में जन्म होना चाहिए, पर ये it's more of cultural compatibility कि क्या है कि अगर
कल्चरल है, करेक्ट। कि जो रीति रिवाज हैं, जब वो हमारे घर में अगर लड़की आएगी तो उसको उस रीति रिवाज से वो पहले से परिचित होगी, वो अच्छे से ढल पाएगी, तो वो एक मेरे ख्याल से मेन उसका उद्देश्य रहता है।
एग्जैक्टली, तो ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, क्योंकि ऐसे नहीं है कि एक जाति के लोग हैं उनको कोई पार्टनर मिल ही नहीं रहा है और वो अभी एक्सटिंक्ट होने को आ गए, नहीं, ऐसी बात नहीं है कहीं इसमें।
हम्म। <laughs> हम्म।
तो अगर वैसे हो रहा था उसको डिस्क्रिमिनेशन कह सकते हैं, पर वैसे डिस्क्रिमिनेशन नहीं।
हम्म।
और ये भी क्या है, ये वो कुछ हद तक है, पर ये भी बहुत ज्यादा नहीं है।
हम्म। हम्म।
हम्म, ऐसे इंटरकास्ट भी मैरिजेस हो रहे हैं, और ऐसे नहीं कि एक इंटरकास्ट मैरिज हो जाएगा कि सारा समाज जो है उसका खंडन करने के लिए आ जाता है।
हम्म।
ये थोड़ा विरोध होगा, उसी परिवार में विरोध होगा, उस सम, उस कम्युनिटी में थोड़ा विरोध होगा, पर बाद में लोग स्वीकार भी कर लेते हैं।
हम्म।
तो मैरिज के कारण इतना ही कास्ट का कॉन्शियसनेस नहीं है, थोड़ा है। मेनली जो है ये वोट बैंक पॉलिटिक्स के कारण है। पॉलिटिक्स में क्या है, लोग सोचते हैं कि हमको, मैं इस जाति से हूं और मुझे इस जाति के वोट्स मिलने वाले, मैं इसको फेवर करूंगा उसको फेवर नहीं करूंगा।
हम्म। हम्म।
और ये इसका सबसे बड़ा सिग्निफिकेंट चीज का है, ये वोट बैंक पॉलिटिक्स जो है, ये इसका ओरिजिन जो कहाँ से है, इसका ओरिजिन वास्तव में हिंदुइज्म से नहीं है, इसका ओरिजिन कम्युनिज्म से है।
हम्म।
मतलब क्या है, जो लेफ्ट आइडियोलॉजी जो है, लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी क्या है, the way to end past discrimination is present discrimination.
अच्छा। हम्म। हम्म। <laughs>
ही कम्यू क्या कहते हैं, पास्ट डिस्क्रिमिनेशन हुआ है और फिर उसको अगर हमें एंड करना है तो उसके एंड के क्या, क्या करना चाहिए हमको, प्रेजेंट डिस्क्रिमिनेशन।
हम्म।
मतलब अभी जो भी ऊंची जातियों के लोग हैं उनके खिलाफ उन्हों उनको ज्यादा सुविधाएं पास में मिली है, तो अभी क्या करना चाहिए, उनको सुविधाएं नहीं देनी चाहिए, बाकी लोगों को सुविधाएं देनी चाहिए।
हम्म।
ठीक है, आप उनको कुछ सुविधाएं दे सकते हैं, पर अगर सही में क्या सुविधाएं नहीं मिली है, उनको शिक्षण नहीं मिला है, उनको पैसा नहीं मिला है, तो फिर ठीक है, अगर आपको डिस्क्रिमिनेशन करना भी है तो let's do it on economic grounds.
हम्म।
ठीक है, कोई निचली जा- अगर कोई कोई ऐसी निच- निचली, I don't even like to use the word नीची जाति, पर कोई ऐसी जाति के लोग हैं जिनको पहले भेदभाव हुआ है, तो उनमें से जो गरीब लोग हैं उनको आप शिक्षण की सुविधा दो, उनको आपको नौकरी की सुविधा दो।
हम्म।
पर वो कहते हैं नहीं, हमको किस आधार पर चाहिए, हमको बर्थ के आधार पर चाहिए। तो अभी जो प्रेजेंट डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा है ये किससे आ रहा है? ये हिंदू धर्म से नहीं आ रहा है, जो हिंदू धर्म का खंडन कर रहे हैं उनसे आ रहा है।
हम्म।
तो वो जानबूझ के और अलग अलग अनेक, और क्योंकि ये इनका प्रभाव इतना ज्यादा है भारत में, तो अभी जो अनेक जातियां हैं वो भी कहते हैं कि हमको भी इसमें इंक्लूड कर लो, अदर ओबीसी में इंक्लूड कर लो हमको, एससी एसटी।
हम्म। <laughs> हम्म।
और कभी कभी को, कोई ऐसी जातियां भी है वो काफी पावरफुल है, वो का, वो शक्तिशाली है, वेल्दी है, पर ये भेदभाव इतना बढ़ गया है, उनको लगता है कि हमको भी इसमें इसमें डाल दो ताकि हमको भी सुविधा मिल जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर भारत में अभी भेदभाव है वो हिंदू धर्म से, sanatana dharma से नहीं आ रहा है, वो जो लोग sanatana dharma की निंदा करते हैं उनसे ही आ रहा है।
हम्म। हम्म।
तो एक्चुअली किसी चीज को इरेडिकेट करना है तो जो डिस्क्रिमिनेशन को बनाए रख रहे हैं उनको इरेडिकेट करना चाहिए, ऐसी विचारधारा जो है उसको इरेडिकेट करना चाहिए।
हम्म।
और sanatana dharma में अंत में ही बताया गया है कि हर एक व्यक्ति आत्मा है, कि हर एक व्यक्ति आत्मा है, तो आत्मा के स्तर पे हर एक व्यक्ति भगवान का अंश है।
हम्म। करेक्ट।
सर्वयोनिषु कौन्तेय मूर्तय संभवन्ति तासाम ब्रह्म मद्योनिर अहम बीज प्रदापिता।
पिता पिता।
तो अगर if you want to go beyond discrimination, तो वो sanatana dharma को इरेडिकेट करने से नहीं होगा।
हम्म।
वो कैसे उसको इरेडिकेट कर लेंगे तो फिर ठीक है, कोई और कोई और विचारधारा आ जाएगी, उसमें भी डिस्क्रिमिनेशन आ जाएगा।
हम्म।
तो उसको अगर सही में इरेडिकेट करना है तो हमको क्या चाहिए? स्पिरिचुअल नॉलेज चाहिए। तो Bhagavad-Gita में बताया गया है कि पांचवें अध्याय के अठारहवें श्लोक में, विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणे गवि हस्तिनी शुनि चैव शपाके च पंडितः समदर्शिनः।
हम्म। दर्शिना।
तो अगर कोई sanatana dharma को वास्तव में समझता है, उसका अनुशीलन करता है, तो तभी भेदभाव का अंत होगा। क्योंकि ऐसा पंडित हर एक व्यक्ति को, ये पंडित धर्म से नहीं बताया जा रहा है, पंडित विद्वत्ता से बताया जा रहा है, आध्यात्मिक ज्ञान से बताया जा रहा है, पर धर्म जन्म से नहीं बताया जा रहा पंडित को, या ये सब गुणों से बताया जा रहा है कि ऐसा पंडित जो है वो हर व्यक्ति को वास्तव में समान दृष्टि से देखेगा और उससे ही भेदभाव का अंत हो सकता है। तो अगर कोई सही में भेदभाव का अंत करना चाहता है तो don't eradicate Sanatana Dharma, establish Sanatana Dharma. आप sanatana dharma को प्रस्थापित करो, उससे ही भेदभाव का अंत हो जाएगा।
Correct, yes Prabhu, thank you so much Prabhu. Now this is very very clear. I hope, uh, जो भी पॉडकास्ट देखेंगे उनको भी इस चीज़ को समझने में सहायता मिलेगी, और जो भी पॉडकास्ट देख रहे हैं उन सबसे विनती है कि इस चीज़ को हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोपोगेट करना है। जितनी ताकत से ये जो विधर्मी लोग हैं एक तरह से ये sanatana dharma को नीचा दिखाने में और ख़त्म करने में लगे हैं, उनसे ज़्यादा ताकत से हम लोगों को sanatana dharma, जो सही sanatana dharma है, वो लोगों तक पहुंचाना है। थैंक यू सो मच प्रभु। Chaitanya Charan प्रभु जी, अ, हम बार बार Chaitanya Charan प्रभु जी से बात करते हैं। मैं उनका बहुत अच्छा चैनल है और उसमें प्रभु जी सोशल इश्यूज के ऊपर, स्पेशलिटी जो भी, स्पेशली जो भी स्पिरिचुअलिटी है, अध्यात्म की सही अंडरस्टैंडिंग क्या है, उसके ऊपर लगातार वो बात करते हैं। हजारों वीडियोस हैं, लेक्चर्स हैं, आप उनको जाके प्लीज़ देख सकते हैं। प्रभु जी का जो चैनल है मैं वो टाइटल में, डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में दूंगा, आप एक बार प्लीज़ उसको जाके देखिएगा। थैंक यू सो मच प्रभु, और मैं आपसे फिर से बात करता हूँ फिर किसी अगले मुद्दे पर। Thank you so much.
Thank you so much. Hare Krishna.
Hare Krishna, Hare Krishna.